नमस्कार मैं प्रग्या धरधर तीस खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुक खबरों को जमू कश्मीर में अनुछे 370 को खत्न करने के खिलाफ दायर याचिकाओं पर सुप्रीम कोट में सुनवाई जारी है CGI चंदरचूर ने कहा कि अभी जमू कस्मीर समिधान का नुछे 570 अरसाता है कि भारतियन समिधान जमू कस्मीर पर लागू होगा ASEAN Games 2023 की शुरवात अब महज एक महीने का समय बचा है 23 सितंबर से ASEAN Games की शुरवात होगी जो की 8 October तक चीन के हांग जो में आयोजीत होंगे इन खेलो को अधिकारिक तोर पर ASEAN Games 2023 कहा जाड़ा है लगवा एक साल के इंदजार के बाद इन खेलो का आयोजन होने जाड़ा है इन खेलो के आयोजन के लिए 44 वेन्यू तयार किये गए हैं जिसमें से 14 वेन्यू बीत तीन साल में बने हैं चीन बीते 8 साल से इन खेलो की तयारी कर रहा है इन खेलों में उलम्पिक्स के 28 स्कोर स्पोर्ट्स को शामिल किया गया था इसके बाद कुछ ग्यार उलम्पिक खेलों को भी शामिल किया गया जिसके बाद यह संख्या सैतिस तक पहुँच गई है ऐसा पहली बार है जब इश्याई खेलों में ई-स्पोर्ट्स को सामिल किया देश अब से कुछ घंटों में नया इतिहास रचने जाड़ा है आज साम 6 बच कर 4 मिनिट पर हमारा चंदरयान 3 का लैंडर विक्रम चांद को चूमेगा इसको लेकर जहां पूरे देश में उस्सा है वहे इसरो चीफ एस सोमनात मिशन की सफलता को लेकर पूरी तर से आस्वस्त नजर आ रहे हैं उनका कहना है कि चंदरयान 2 अभियान से सीख लेते वे हमने इस बार गलतियों की कोई गुंजाइस नहीं छोड़ी है चंदरयान 3 अभियान की सफलता के लिए बैकप का भी बैकप प्लान तयार है CBI ने 4,000 करों रुपए से अधिक के रिन धोकादरी मामने में GTL, Infrastructure Limited और बैंकों के अग्यात अधिकारियों खिलाफ FIR दश करने के बाद मुंबई में उसके दफ्तर में छापा मारा CBI प्रवक्ता ने बताया कि 13 बैंकों के अधिकारी रडार पर है उन पर कमपनी के 3,224 करों रुपए के बकाया को प्रतिभूतियों को गिर्वी रखकर अपने रिन को सुरक्षत रखने का प्रयास के बिना 1,870 करों रुपए में से एक परिसंपती पुनर्मान फर्म को सौपनी का आरोप है इसमें Union Bank of India, Central Bank of India, Indian Overseas Bank, Bank of Broda, ICICI Bank, Punjab National Bank, Oriental Bank of Commerce, Andra Bank Bank of India, Axis Bank, State Bank of India, United Bank of India और देना बैंक शामिर है केंदर सरकार से सियासी लड़ाई लड़ रहे, नितीश कुमार ने क्या अब राजभवन से आर पार करनी की तैयारी कर ली है संकेत, तो ऐसे ही मिल रहे है पहली दफ़े बिहार सरकार ने विश्यवध्यालियों में कूल पतियों की नुक्ति के लिए खुदा वीदन मांग लिया है पड़ी बात यह है कि राजभवन ने पहले ही कूल पतियों की नुक्ति के लिए विग्यापन निकाल रखा है एक नितीशकुमार उनकी राजनतिक खत्या करवाना चाहते हैं पासवा ने नितीशकुमार अत्था इंडिया गढदधन पर जमकर निशाना साथा यही नहीं रागुड़ादी के रदाग दोरी को लेकर भी उन्होंने तंच कसा उन्होंने कहा कि राहुल गांदी को नरिंद्र मोधी तक पहुचने में अभी बहुत समय लगेगा साथ ही विपक्ष के इंडिया गडवंधन पर भी कहीं तरह की सवाल उठाएं उन्होंने कहा कि भानुमती का कुन बाद जल्द विखर जाएगा बिहार का विधान सभाचनाव एंडिये गडवंधन में लड़ा जाएगा पाकस्तान के पुर्व मंत्री फवाद हुसेन ने मंगलवार को भारत के तीसरे चंद्र मिशन की प्रशनशा की इतना ही नहीं उन्होंने इसे मानद जाती के लिए अतिहासिक छन बताया उन्होंने सोचल मीडिया पर पहले भारत को बढ़ाई दी फिर कहा कि पाकस्तान की मीडिया को भारत का चंद्रयान ती जब उदवार शाम छबच कर 15 मिनट पर चान पर लैंड करेगा तब उसे लाइब दिखाना चाहिए उन्होंने का कि अमानद जाती के लिए इतिहास एक छन है खासकर भारत की लोगों बेग्यानी को और अंत्रिक्स जुरे लोगों के लिए अमनात यात्रा के लिए आने वाले श्रधालों की संख्या में लगतार कमी देखनी को मिल रही है इसी बीच अमनात यात्रा को निलंबित कर दिया गया है और भक्तों की संख्या में हो रही कमी के चलते। 23 अगस्त से यात्रा को रोक दिया गया है। और उन्हें पहले कडाची में अपने तीन वर्षों पर बहुत वस्तार से चर्चा की है। जो बहुत तेजी से कैंसर की जाच कर लेगा प्रेगनेंसी के लिए एक किट होता है जिसमें यूरीन की एक दो बूंद डालनी होती है इसके कुछी सेकंड बाद दो लाल रिखा बन जाती है इसे पता चल जाता है कि प्रेगनेंसी है या नहीं इसी तरह की नैनो पार्टिकल क सेकंड बाद के साथ चारवे मर्ष किया सरकारी सूतरों ने कहा कि सीडिया समुद्रे थेटर कमांड की भविष्य की सनचनाओं और जिम्यदारियों पर चर्चा करने के लिए अंडमान और निकोबार कमांड दक्षनी वाईयो और नौसेना कमांड और नौसेना के पश्मी और पुर्वी कमांड सहितिन सिवाओं के वरिष्ट सेनिक कमांडों से मलाता की कैपाकस्तान के कपजेवाली कस्मी में भारतिय सेना ने फिरस सर्जिकल स्ट्राइक की है तैनिक जागरान ने अपने रिपोर्ट में दावा किया है कि 19 अगस्त की राद के सर्जिकल ने रजाओरी के तर्वकंडी सेक्टर और पुंच के भिंबर गली से राद के समय पैदल एलोसी पार्क की पीओके में करीब धाई किलोमीटर भीतर घूस कर कोटली जिला के नकयाल में आतंकियों के चार लॉंचिंग पैड को तवाह कर दिया इसे कम से कम साथ से आठ आतंक लाग रुपे का जर्माना लगाया है इसकी जानकारी अडानी ग्रीन एनरजी ने शियर बाजार को दी है जानकारी के मताबिक B.S.E. और नेशनल स्टॉक एक्षेंग ने कुछ अनुपालन नहीं होने पर 21,2023 के पत्र के जर्ये कमपनी पर 2,24,200 रुपे का अलग अलग जर माना लगाया है एक मैला निदेशक के और समा एक निधन और एक सुतंतर निदेशक के बाहर जाने के कारणिया स्थी प्यादा हुई एक स्टडी के मताविक सिंपल ब्लड टेस्ट के जर्ये डायविटीज टाइप 2 के मरीजों की दिल की बिमारी और किड्नी की बिमारी का पता लगाया जा सकता है अमेरिकन हार्ट में पबलिक रिसर्च के मुताबिक टाइब दो डाइबिटीज और किर्णी की बिमारी वाले 2500 से अधिक लोगों के उपर ये टेस्ट किया और उसमें पाया गया कि ब्लड टेस्ट में चार बायो मारकर होते हैं जो दिल की बिमारी और किर्णी की बिमारी का प श्वेनी कुमार चौबे ने जिले में प्राक्रमे मुद्रा पाले भगवान राम की विशाल प्रतीमा के स्थापना को लेकर कहा कि प्रतीमा का नर्मान कारे नमंबर महीने में शुरू कर दिया जाएगा और होने बताये कि बकसन में भगवान राम की कुल लंबाई 308 फीट हो प्रधान मंत्री के आर्थिक सलाकार परिसत के चेर्मान बिबेग दोबराय का कहना है कि सरकार का माल एवं सेवा करके कारण राजश्वर का नुकसान हुड़ा है आदर जियस्टी बहा है जिसमें एक ही दर हो और इसका उदेश राजश्वर ततस्त होना था जियस्टी पहली बार लागू किया गया था तो औस दर कम से कम 17 प्रतीशत होनी चाहिए थी लेकिन मौझूदा दर 11.4 प्रतीशत है ऐसे में जियस्टी से सरकार को राजश्वर का नुकसान होड़ा है उन्हों ने कहा कि लोगों के सासाथ जियस्टी परिशत के सदर्शे भी चाहते हैं के 28 प्रतीशत करकी दर कम हो कमपनी के एक सीनियर अतिकारी ने इसके पुस्टी की है भारत में ब्रान की वापसी ओनर टिक के साथ हो रही जो एक नई कमपनी है भारत में ओनर को इस बार पहले फोन ओनर 90 होगा और इसमें 200 मेगापिक्सल का होगा ओनर टिक ने CEO माधव सेथ ने PTI से बाचीत में बताया कि वे इस साल के अंधे तक 4-5 परसंट का मार्कर्ट शेयर हासल कर लेंगे अगले साल होने वाले लोग सभा चुनाओं को लेकर विपक्षी पार्टियों ने इंडिया के नाम से नया गड़ बंधन बनाया है इस पर वक्षी एकता की कवायद में एहम रोल निभाने वाले नितीश कुमार क्या इंडिया के संयोजक होंगे से लेकर लगातार चरचाओं का दौर चारिये इसे बीच आरज़री सुप्रीमों लालु प्रशाद यादव ने इस पर खुल कर अपनी बात रखी उनने साफ कहा कि इंडिया में सामिल सभी पार्टियों के निताओं की सहमती से इस मुद्दे पर फैसला लिया जाएगा इसमें कोई समस्या नहीं है लालु यादव ने सीधे तोर पर नितीश कुमार का नाम नहीं लिया भारत के प्रधान नियाधी सदी वाई चंदरचूर नहीं मंगलवार को कहा कि उच्टम नियायाले एक जन केंदर रालत है ना की अन्नेक स्वरोवाली इसके साथ उन्हों ने कहा कि कॉलेजियम के धयो में से एक भारत की सम्रिद्धी और विविद्धा का प्रतिनित्वग सुनशित करना है प्रधान नियाधी सुप्रीम कोर्ट बार एस्सोशियेशन के ओर से नियायमूर्ती उज्वल भुईया और नियायमूर्ती स्वी एन भट्टी के लिए आउजित अभिनंदल समारों को संबोधित कर रहे थे प्रधान नियाधीस ने कहा कि सक्षम नियाधीस हो खासकर जिन्हों नियाईपालिका की सेवा में अपने जीवन के बहुमूले साल समर्पित किये हों कुछ सिर्श अदालत में पदुनत करना नियायका दारा बराने का एक तरीका है उत्तर प्रदेश में बहुत जल्दी दुनिया का सबसे उचा मंदर बनाया जागा भगवान क्रिशने की जनभूमी मतरा में बन रहे है इस मंदर का नाम चंदरोदय विंदावन मंदर होगा और इसके अगले डेर से दो साल के अंदर तयार होनी की उम्मीद की जारी है मंदर कुसकौन यानि अंतराष्ट्रिय क्रिशना भावनामिर्ट संग बनाड़ा है इसका सिलनराष सोला नवंबर 2014 को ततकालिन राष्ट्रपती प्रणम मुखर जी ने किया था मंदर में लगवग 166 मंजले होंगी जो दुनिया के किसी मंदर में नहीं है सरकारी मेरी डियतन कंपनी BEML Limited के शेरों में बुदवार को तगरा उच्छाल किया है कंपनी के शेर 5% की तेजी के साथ 2,183.95 रुपए पर पहुच गया है BEML Limited के शेरों का यह 52 हफते का नया हाई लेवल है सरकारी कंपनी के शेरों में यतेजी एक बड़ा डिफेंस ओर्डर मिलने की वज़े से आई है BEML के शेरों का बावन हफते का लो लेवल 1,139.1 रुपए है यह ओर्डर 101 करोड रुपए का है इससे पहले BEML को 7 अगस्त को 3,177 करोड रुपए का ओर्डर बेंगलूर रेल कॉर्परिशन लिमिटेट से मिला है बारतिय जंता पार्टी के प्रदेश अध्यक समराथ चौधरी ने जंता दल युनाइटेट पर बड़ा हमला बोला है उन्होंने जेडियू पार्टी को जूट का उनिवर्सिटी बताया उन्होंने कहा कि जो जूट बोलने वाला उनिवर्सिटी हो वो लगतार जाती गर्नापर भ्रम फैलानी का काम कर रही है समराच चौदरी ने कहा कि मुख्य मंत्री नितीश कुमार की पार्टी जेडियू लगातार जूट का सहाराल ले रही है पिहार में इनकी पार्टी के लोग लगातार भ्रहम फैलाने का काम कर रहे है उन्होंने कहा कि नितीश कुमार की पार्टी जेडियो को मैं चालेंज करना चाहता हूं कि यदि हिम्मत है तो वो कागस दिखाय जिसमें सॉलिस्टर जनरल ने विरोध किया है नितीश कुमार उनकी पार्टी के निता लगतार संबद में जूट बोल रहे हैं सुप्रीम कोट ने इंटीलिया बम कांड और कारोबारी मनसुख हिरेन की हत्या के मामले में गरफतार पुर्व पुलिस अधिकारी प्रदीव सर्मा को जमारत दे दी है इंटीलिया कांड की जांच कर रही राश्ट्रे जाच अजनसी एन आई ने आरोप लगा है कि सर्मा ने हिरेन की हत्या करने में अपने पुर्व सहयोगी सचीन वजे की मदद की थी विचिस फरवी 2021 को दक्षिन मुंबई स्थ उद्योगपत इमुके संभानी के आवास एंटीलिया के पास विस्वोटक से भड़ी SUV कारी मिले थी थाने के रहने वाले कारोबारी मंसुक हिरेन की थी जो पांच मार 2021 को ठाने में एक खारी में उनका सब बढ़ामत हुआ था प्रदीव सर्मा को इस मामने में जून 2021 में ग्रफतार किया गया था कल केंद्री सरक पड़िवन और राजमार्क मंतरी नितन गड़करी ने भारत न्यू कार असिस्मेंट प्रोग्राम लॉंच किया ये भारत का अपना क्रैस टेस्ट सिफ्टी प्रोग्राम है जिसके तहत वहानों का परिछन किया जाएगा इस नए पहल से ग्रांकों के साथ साथ कार कंपनियों को भी बड़ा आर्थिक लाब मिलेगा केंद्री मंतरी तंगर करी ने कहा कि है सरकार का एक बड़ा मिशन था भारत में के जाने वाले कार क्रैस टेस्ट की लागत अंतराष्ट्री वाजार की तुल्ला में केवल एक चौथाई होगी विदेश में क्रैस टेस्ट की लागत 2.5 करोड रुपे हो और भारत NCAP के तहत इसे महज 60 लाग रुपे में किया जाएगा इस प्रोग्राम के लाँच से पहले ही तीस कारों के टेस्टिंग की रिक्वेस्ट हो चुकी है स्टेटी 2023 के लिए आविदन की आखरी तारी को बढ़ा कर 25 अगर 2023 तक कर दिया गया है पस संबंध विशे में 59 पचास फीज़ी अंकों के साथ पीजी और बीट किया होना चालिये विहार में चार एनच का करी 338 किलोमीटर लंबाई में निर्मान इस साल से मार्च तो हजार चौबिस तक पूरा हो जाएगा इसमें नरेन, पूर, पूर्णिया, अरडिया, गलगलिया, पिपड़ा, कोठी, मोतिहारी, रक्सौल और पटना, गया, डोभी, सरक्स शामिल है इन सभी का नर्मान कारे तेज गती से चल रहा है इनके बनने से एकदर जर्जलों में आवागमन बहतर होगा साथी पश्चिम बंगल, जहारखन और निपास बहतर कनेक्टिविटी विक्सित होगी इससे राजी का आर्थी कोर सांस्क्रित विकास होगा भारती क्रिकेट टीम के पुर्व खिलारी मास्टर ब्लास्टर सचिन तंदुलकर को भारती चुनाव आयोग ने एक नई जिम्मेदारी दी है उन्होंने सचिन तंदुलकर को अपना नेशनल आइकन बनाया है द्रसल देश में होने वाले लोगसभा और विधान सभा चुनाव को ध्यान में रखते वे चुनाव आयोग ने ये फैसला लिया है इससे पहले 2019 के लोगसभा चुनाव के दुरान टीम इंडिया के पुर्व कप्तान MS धोनी अक्टर अमिर्खान और बॉक्सर मेडिकॉम जैसे दिगश चुनाव आयोग के नेशनल आइकन थे चंद्रयान तीन बुदवार 23 अगस्त के शाम लगभग 6 बच कर 4 मिनट पर चंद्रमा के दक्षनी दूरूप पर उतरने वाला है जो ये भारत के लिए एक एतिहासिक दिन है इसी बीच एक्टर आर मादवन ने भी अपनी खुशी का इजहार करते वे एक ट्वीट किया है और नों ने ट्वीट कर कहा है कि चंद्रयान तीन सफलता पर इस शो को बेहत बढ़ाई मैं बहुत खुश हूँ और गर्व है अधरी नमभी एन ओफीसिल को भी बढ़ाई विकाश एंजन लॉंच के दौरान एक बार फिर अच्छा प्रदर्शन करता है साथ ही अक्टर के स्वीट यूजर्स भी अपनी अपने प्रत्तिक्रिया जाहिड कर रही है अब बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है अपने जवाब हमें मारे कमेंट सेक्षन में लिखकर जरूर बताए आज कली इतना ही धन्यवाद